नमस्कार, मैं हूं सृष्टि। द वायर बुलेटिन में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का निधन हो गया है। एम्स के द्वारा जारी मेडिकल बुलेटिन में इस बात की जानकारी दी गई। वो पिछले कुछ दिनों से एम्स में भर्ती थे। आ, कुछ दिनों से उनकी आ, जो तबीयत थी वो नाजुक बनी थी। दो दिनों से उनकी तबीयत में कोई सुधार नहीं दिख रहा था। उन्हें लाइफ सपोर्ट सिस्टम पे भी रखा गया था। इससे पहले उनसे मिलने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, bjp अध्यक्ष Amit Shah ने एम्स पहुंचकर उनका हाल जानना चाहा था। साथ ही में Congress अध्यक्ष Rahul Gandhi, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, रमन सिंह, बीएसपी सुप्रीमो मायावती और इसके अलावा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो कि बिहार के हैं, उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया जैसे कई लोग वहां पे पहुंचे थे एम्स में। और साथ ही में एम्स की ओर से शाम साढ़े पाँच बजे जारी किए गए नए बुल, मेडिकल बुलेटिन में अटल बिहारी वाजपेयी के निधन की जानकारी दी गई। पूरे इलाके में जो सुरक्षा वगैरह है वो बढ़ा दी गई है, बैरिकेटिंग की गई है। वाजपेयी के घर पे कई बड़े नेताओं का आना जाना शुरू हो गया है। अटल बिहारी वाजपेयी के निधन के चलते भारतीय जनता पार्टी ने अपने सारे कार्यक्रम वगैरह रद्द कर दिए हैं। केरल के कई क्षेत्रों में लगातार मूसलाधार बारिश की वजह से बाढ़ की स्थिति और भी गंभीर हो गई है। पिछले दो हफ्तों में केरल के 14 जिले बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। बाढ़ की वजह से आ, मरने वालों की जो संख्या है वो बढ़कर 70 से अधिक हो गई है। आ, मौसम विभाग की माने तो अभी कोई भी राहत के आसार नहीं दिख रहे हैं। आ, मौसम विभाग ने बारिश को लेकर राज्य में रेड अलर्ट जारी किया है। लगभग 12 जिलों में रेड अलर्ट जारी किया गया है। आ, सरकारी अधिकारियों के अनुसार अनुसार 15 अगस्त के दिन अगर देखें तो बाढ़ की वजह से 25 लोगों की मौत हुई है। बाढ़ से प्रभावित सभी जिलों में राहत शिविर लगाए गए हैं। लोग अपना घर बार छोड़ के इन शिविरों में रह रहे हैं। राज्य के विभिन्न हिस्सों में पावर सप्लाई, कम्युनिकेशन सिस्टम, पीने के पानी की सप्लाई ये सब बाधित है। ट्रेन सेवाएं और रोड ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी अस्त व्यस्त है। जगह जगह सड़कें पानी में डूबी हुई हैं। आ, ये भी बताया जा रहा है कि कई जगहों पर जो स्कूल कॉलेजेस वगैरह हैं वो बंद कर दिए गए हैं। यूनिवर्सिटीज़ की परीक्षाएं भी स्थगित कर दी गई हैं। सबसे बड़ी बात कि कोची अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट हवाई अड्डा जो है उसमें आ, पानी घुस जाने के कारण उसे शनिवार तक के लिए बंद किया गया है। पचानवे प्रतिशत बांधों के गेट खोल दिए गए हैं। कोझिकोड में बुधवार रात लैंडस्लाइड की तीन घटनाएं हुई। तो दशकों बाद ऐसे हालात देखे जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने केरल में जो बाढ़ की इस समय बुरी दशा है उस पर गंभीरता, उसको काफ़ी गंभीर बताया है। और बाढ़ के मद्देनज़र एक याचिका, एक पिटिशन जिसके ज़रिए डिज़ास्टर मैनेजमेंट स्टेप्स और केरल के 33 बांधों के फाटक खोले जाने और साथ ही में जो मुल्ला पेरियार बांध में जो जल स्तर 142 फुट को पार कर जाने पर केरल और तमिलनाडु के मुख्यमंत्रियों के बीच जो भ्रम की स्थिति है उस पर एक फैसला देने का अनुरोध किया गया है। उस याचिका के जरिए सीजेआई दीपक मिश्रा और जस्टिस इंदु मल्होत्रा की जो बेंच है उसने एक वकील की दलील पर एक विचार किया और याचिका पर आज सुनवाई करने को राजी हुए। केंद्र सरकार ने बाढ़ प्रभावित जो केरल है उसमें बड़े पैमाने पर राहत और बचाव अभियान को शुरू किया है। इसमें तीनों सेनाएं और काफ़ी एजेंसियां भी शामिल हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निर्देश के बाद एक उच्च स्तरीय बैठक की गई।
और प्रधानमंत्री ने केरल के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन से फ़ोन पे बात भी की और बाढ़ की स्थिति पर उनसे चर्चा की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि केरल एवं देश के कई हिस्सों में बाढ़ की स्थिति को गंभीरता से देखते हुए पूरा देश अपनी शक्ति के साथ उनकी मदद में खड़ा है जो उन्होंने इसमें अपनों को खोया है। रविवार को केरल के अपने दौरे में गृह मंत्री ने तत्काल राहत पैकेज के रूप में 100 करोड़ रुपए देने की घोषणा की थी। अगर हम बात करें केरल के केरल के पलक्कड़ जिले में तो यहाँ भी लैंडस्लाइड की वजह से आठ लोगों की मौत हुई है। साथ ही में केंद्र ने एनडीआरएफ की 12 नई टीमों को आज बारिश और बाढ़ से प्रभावित केरल राज्य में भेजा है। जो लोग अपनी बिल्डिंगों में अलग अलग जगह फंसे हुए हैं, वो सोशल मीडिया के माध्यम से बचाने की गुहार लगा रहे हैं। देश भर में एक साथ चुनाव कराने की जो ये बहस है, उस पर चुनाव आयोग का एक बड़ा बयान सामने आया है। चुनाव आयोग का कहना है कि दिसंबर में लोकसभा और चार राज्यों के विधानसभा चुनाव एक साथ कराने के लिए वो सक्षम है। मुख्य चुनाव आयुक्त OP Rawat ने कहा कि अगर 2019 में होने वाले लोकसभा चुनाव को समय से पहले दिसंबर में कराया जाता है तो उसी समय चार विधानसभा चुनाव भी कराए जाने में चुनाव आयोग सक्षम है। राहत की यह टिप्पणी उस समय आई है जब इस पर कई सवाल चल रहे थे कि यदि लोकसभा चुनाव मध्य प्रदेश, राजस्थान, Chattisgarh और मिजोरम के विधानसभा चुनाव के साथ होता है तो क्या चुनाव आयोग इसके लिए तैयार है? इस पर रावत ने कहा, क्यों नहीं, कोई समस्या नहीं होगी। ये बयान काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि एक दिन पहले ही मुख्य चुनाव आयुक्त OP Rawat ने कहा था कि वर्तमान की स्थिति में देश में एक साथ चुनाव कराना संभव नहीं है। और मालूम हो कि जो मिजोरम विधानसभा का कार्यकाल है वो 15 दिसंबर को समाप्त होना है। Chattisgarh का 5 जनवरी 2019, वहीं मध्य प्रदेश का 7 जनवरी और राजस्थान का 20 जनवरी 2019 को समाप्त होना है। बहरहाल मौजूदा सरकार और साथ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी देश भर में लोकसभा और विधानसभा चुनाव को एक साथ कराने की वकालत कर चुके हैं और नीति आयोग ने भी कहा था कि 2024 में से लोकसभा और विधानसभा चुनाव एक साथ कराए जा सकते हैं। बहरहाल विपक्ष इस मामले में एक साथ लोकसभा और विधानसभा चुनाव के मामले में सहमत नहीं दिख रहा है पूरी तरह से। Congress ने एक एक साथ चुनाव कराने को सही नहीं ठहराया है। तृणमूल Congress और सीपीआई ने भी एक साथ चुनाव कराने को जो संविधान की संघीय संरचना है उसके खिलाफ कदम बताया है। बुलेटिन की अगली खबर की अगर हम और चलें तो केंद्र ने सुप्रीम कोर्ट को बताया है कि क्रीमी लेयर के सिद्धांत को लागू कर जो एस सी एस टी समुदाय से सरकारी कर्मचारी हैं उनको प्रमोशन में, पदोन्नति में आरक्षण के लाभ से वंचित नहीं किया जा सकता। शीर्ष न्यायालय का कहना था कि जो जाति और पिछड़ापन का जो ठप्पा है वो अब भी इस समुदाय के साथ जुड़ा हुआ है। अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने भी पीठ को सूचित किया कि ऐसा कोई फैसला नहीं है जो ये कहता हो कि एस सी एस टी समुदाय से जो समृद्ध लोग हैं उनको क्रीमी लेयर के सिद्धांत के आधार पर आरक्षण का लाभ देने से इनकार किया जा सकता है।
अब एक बार फिर देश में गाय चोरी के शक में भीड़ द्वारा पीट पीट कर हत्या कर देने का मामला सामने आया है। इस बार मामला असम का है, Biswanath जिले में, जहां पे गाय चोर होने के संदेह में भीड़ ने चार लोगों को पीटा, जिसमें से एक की मौत हो गई है। और बताया जा रहा है भीड़ ने डंडे और लोहे की रॉड से लोगों की पिटाई की इन चार लोगों की, जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई, तीन काफ़ी गंभीर रूप से घायल हैं। पुलिस अधिकारी ने बताया कि ये चार लोग टेंपो से जा रहे थे जब सुबह भीड़ ने इन पर हमला किया। स्थानीय लोगों ने आरोप लगाया है कि पीड़ितों ने गायों को चुराया है। पुलिस ने बताया कि वैन से दो चोरी हुई गायों को बरामद किया गया, जबकि जो वाहन का चालक था वो घटनास्थल से बच निकला। घटना का एक वीडियो भी सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है, जहां पे पीड़ित ज़मीन पर बैठकर भीख मांग रहे हैं, गुहार लगा रहे हैं कि उन्हें छोड़ दिया जाए, लेकिन लोग उनको पीट रहे हैं, उनकी पिटाई कर रहे हैं। एक घायल व्यक्ति ने एक स्थानीय चैनल को अपने दिए गए अपने इंटरव्यू में कहा कि हम बुधवार सुबह डिप्लोंगा चाय बगान में सुअर खरीदने जा रहे थे, तभी भीड़ ने डंडों और लोहे की रॉड लेकर हमें रुकवाया और गाय चोर समझ के हम पे हमला किया। हालांकि पुलिस ये मानती है कि पीड़ितों ने गायों को चुराया था और उसे ले जा रहे थे। पुलिस अधिकारी ने यह भी बताया उन लोगों पर गाय चोरी का मामला दर्ज किया गया है, जो पीड़ित हैं उन पर गाय चोरी का मामला दर्ज किया गया है। हमारे पास ऐसी कोई जानकारी नहीं है कि पीड़ित सुअर खरीदने जा रहे थे, क्योंकि वो घायल हैं, हमने अभी उनका बयान नहीं लिया है, ऐसा पुलिस अधिकारी का कहना है। तो ये सभी पीड़ित जो हैं वो आदिवासी समुदाय के हैं, जो मुख्य रूप से क्षेत्र के चाय बागानों में काम करते हैं। अब बात करेंगे तेलंगाना की, जहां पे चाइल्ड ट्रैफिकिंग रैकेट के पर्दाफाश होने के बाद तेलंगाना के पुलिस स्टेशनों के बाहर जो लापता बच्चे हैं उनके अभिभावक लाइनों में, कतारों में खड़े हो गए हैं। इस महीने की शुरुआत में जब बाल कल्याणकारी अधिकारी के साथ रजकोंड पुलिस की टीम ने तेलंगाना के यादगिरिगुट्टा के बीसी कॉलोनी पे छापा मारा, तो उन्हें इस बात का ज़रा भी अनुमान नहीं था कि इससे उन नाबालिग लड़कियों का पता चलेगा जो ट्रैफिक की गई थी, जिनकी तस्करी की गई थी। अब पूरे राज्य में कई परिवार जो हैं वो अपने लापता बच्चों के बारे में पूछताछ करने के लिए तेलंगाना के पुलिस स्टेशनों में के बाहर लाइनों में, कतारों में खड़े हो गए हैं। इस मानव तस्करी के मामले में एक जांच का आदेश दिया गया था, जिसके बाद पुलिस ने इस प्रोस्टिट्यूशन रैकेट का पर्दाफाश किया, जिसमें पाँच से सात साल की तक की लड़कियों को भी शामिल किया जाता था। प्रारंभ में ऐसा संदेह था कि इस रैकेट में डोमरी समुदाय के आ, की जो सदस्य हैं वो शामिल हैं, उनके सदस्यों द्वारा ये संचालित किया जाता है, चलाया जाता है। पुलिस ने इस मामले में ग्यारह नाबालिग लड़कियों को बचाया है और इस सिलसिले में छः महिलाएं गिरफ्तार की गई हैं। बहरहाल इन खबरों को जाके आप द वायर की अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू वेबसाइट्स पे पढ़ सकते हैं। इसी के साथ मैं सृष्टि द वायर बुलेटिन में आज इतना ही।
The wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।